आज हम सॉल्व करने वाले हैं ITI second year electrician theory का पेपर, जो कि आज की डेट में ऑनलाइन जो पेपर हुआ है उसको मैं सॉल्व करने वाला हूं। जितने भी छात्र अपने कॉलेज के गए थे परीक्षा देने आज की डेट में सीबीटी का, आईटीआई का, तो उन सभी लोगों का यहाँ पर उनके द्वारा जो भी पूछे गए थे क्वेश्चन, उन्होंने बताया कि सर आज की डेट में ये ये क्वेश्चन पूछे गए थे, तो उन सारे क्वेश्चनों को मैंने यहाँ पर कवर कर लिया है। यदि आप आईटीआई के छात्र हैं और अभी तक आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो एक बार आप इस क्वेश्चनों को ज़रूर देख लीजिएगा। इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और इसलिए उन स्टूडेंटों से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ताकि जिनका एग्जाम नहीं हुआ है अपने कॉलेज पे, उन छात्रों को बताया जाए और उस लेवल का वो तैयारी कराया जाए उनको, और वो अच्छी तरह से परीक्षा दे पाए। क्योंकि जो ओ एम आर का सीट्स के अनुसार जो परीक्षाएँ पहले होती थी वो ख़त्म हो चुकी है। इस समय सी बी टी परीक्षा हो रही है, तो काफ़ी छात्र डरे हुए हैं कि काफ़ी हार्ड क्वेश्चन आएगा, इसलिए ये क्वेश्चन मैं आपको लिए लेके आया हूँ। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आज की डेट में पूछा गया था कि गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ के लिए सूत्र क्या है। साथियों इसका जो सूत्र होता है B L V sine volt होता है, ठीक है, B L V sine volt होता है, जो कि ऑप्शन में आपका दिया गया यहाँ पर सी ऑप्शन। तो ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, थोड़ा सा ये लंबा क्वेश्चन, इसको छोटा कर देते हैं। ये देखिए, इसमें यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया था कि डीसी मशीनों में वे कौन से दो बिंदु हैं जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं, विपरीत ब्रश के बीच प्रतिरोध या ब्रश और कम्यूटेटर राइजर के बीच प्रतिरोध या ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध या ब्रश और आर्मेचर कंडक्टर के बीच प्रतिरोध। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर कि ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध। सी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे, मिला लीजिएगा। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाता है। जितने भी छात्र आज की डेट में एग्जाम देने गए थे क्वेश्चन नंबर दो में सी ऑप्शन मारे होंगे तो उनका बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन में पूछा गया था कि डीसी जनरेटर के वोल्टेज का निर्माण करने में विफल होने का क्या कारण है। ऑप्शन यहाँ पर बहुत सारे दिए गए थे, लेकिन ऑप्शनों को आप खुद पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर भी आपका सही हो जाता है सी ऑप्शन के फील्ड प्रतिरोध क्रांतिक प्रतिरोध से ऊपर ये विफल होने का सबसे बड़ा यहाँ पर रीजन बोलता है डीसी जनरेटर के वोल्टेज का निर्माण करने में। क्या होता है, जब फील्ड प्रतिरोध क्रांतिक जो प्रतिरोध होता है उससे ऊपर हो जाता है तो ये क्या हो जाता है, असफल हो जाता है, मतलब विफल हो जाता है। तो ये आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। आगे देखते हैं हम अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन नंबर चार में कि लंबी दूरी की वितरण लाइनों के लिए किस प्रकार की डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है, शंट जनरेटर का या श्रेणी जनरेटर का या विभेदक यौगिक जनरेटर का या संचयी यौगिक जनरेटर का। तो साथियों इसमें जो प्रयोग किया जाता है संचयी यौगिक जनरेटर का प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखिएगा। तो ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा सभी लोग। आगे देखते हैं हम अगले क्वेश्चन को।
क्वेश्चन नंबर पाँच में, जिसमें पूछा गया है क्वेश्चन कि बड़ी क्षमता की डीसी जनरेटर के जो योक होते हैं वो बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है। जो बड़ी क्षमता के जो जनरेटर होते हैं उनको, उनका जो योक होता है, ठीक है, उसको बनाने के लिए हम किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, तो उसको बनाने के लिए साथियों रोल्ड स्टील का उपयोग किया जाता है, नोट कर लीजिएगा। तो ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। बाकी आपको कंफ्यूजन के लिए ढलवा लोहा, नर्म लोहा, एल्युमिनियम और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, तो ये आपका सही हो जाता है डी ऑप्शन। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन में पूछा गया था कि यदि मुख्य क्षेत्र का प्रवाह डीसी जनरेटर के या जी डीसी जनरेटर में विकृत हो जाए तो प्रेरित ईएमएफ पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है साथियों ऑप्शन नंबर बी, जो कि प्रेरित जो ईएमएफ होता है, जो ईएमएफ होता है, ध्यान रखिएगा, जो ईएमएफ होता है, जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है, वो क्या होता है, घट जाता है। तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। आगे देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर सात को। क्वेश्चन नंबर सात में आपसे पूछा गया था कि चार पोल डीसी मोटर की आर्मेचर में डुप्लेक्स लैंप वाइंडिंग में कितने समानांतर रास्ते होते हैं। इसमें यहाँ पर फोर पोल यहाँ पर पहले दे दिया गया है और लैंप वाइंडिंग में आपका दो पहले से होता है। लैंप वाइंडिंग मतलब क्या, दो, वेव वाइंडिंग में शून्य होता है और लैंप वाइंडिंग में क्या होता है, दो होता है। तो ये आप इसको चार गुणे दो कीजिए तो ये आपका क्या हो जाएगा, चार गुणे दो करेंगे तो आठ हो जाएगा। तो ये आपका डायरेक्ट यहाँ पर आंसर हो जाता है क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा, ठीक है, ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं हम अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन में पूछा गया क्वेश्चन नंबर आठ में कि क्या प्रभाव है अगर चलने के दौरान चार बिंदु स्टार्टर प्रतिरोध कट ऑफ है, तो उस समय यहाँ पर पूछ रहा है तो उस समय धीमी गति से चलता है, तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर आठ का यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाता है। आगे देखते हैं हम अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर नौ को। क्वेश्चन नंबर नौ में यहाँ पर पूछा जाता है कि आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का उपयोग किया जाता है। आर्मेचर का ध्यान रखिएगा साथियों, तो आर्मेचर के लिए हम ग्राउलर का उपयोग करते हैं, किसका, और यदि इसमें आर्मेचर के ऊपर से प्रतिरोध को यहाँ पर बात किया जाता है तो प्रतिरोध का जब भी यहाँ पर बात किया जाए तो उसके लिए हम मेगर का उपयोग करेंगे, लेकिन यहाँ पर केवल आर्मेचर वाइंडिंग के परीक्षण के लिए कह रहा है तो हम यहाँ पर ग्राउलर का उपयोग करेंगे। तो हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर दस में, जिसमें पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि किस प्रकार की डीसी आर्मेचर फ्रंट पिच अर्थात वाई एफ जो फ्रंट पिच होता है उसको वाई एफ से इंडिकेट करते हैं, ध्यान रखिएगा, और पीछे की जो पिच होती है उसको हम वाई बी से इंडिकेट करते हैं, ध्यान रखिएगा। तो पीछे की पिच वाई बी से अधिक है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है साथियों कि उसका जो रिकर्सिव वाइंडिंग है वो ओपन है। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, डी ऑप्शन हम सही मारेंगे। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यदि डीसी शंट मोटर की फील्ड वाइंडिंग ओपन सर्किट में हो तो गति क्या है उस समय, उस समय गति चलना बंद हो जाएगा या मोटर सामान्य रूप से चलेगी या धीमी गति से चलती है या बहुत तेज गति से चलती है। तो साथियों ये आपका सही हो जाता है डी ऑप्शन कि बहुत तेज गति से चलती है, डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, मिला लीजिएगा।
आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 12 को। क्वेश्चन नंबर 12 में पूछा जा रहा है कि थ्री कला मोटर में वाइंडिंग के बीच कला विस्थापन क्या है। साथियों इसमें जो कला विस्थापन होता है यदि थ्री में पूछा जाए तो हम मारेंगे 120, कितना 120, और यदि आपका सिंगल में पूछा जाता है तो हम मारते हैं 90, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। मिला लीजिएगा सभी लोग। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि थ्री कला का स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर की रोटर आवृत्ति क्या है। रोटर की जो आवृत्ति है साथियों वो क्या है, तो इसमें आवृत्ति के, आवृत्ति के बराबर होता है, मतलब जो आपूर्ति होती है उसकी आवृत्ति के क्या होता है, बराबर होता है। किसमें, थ्री कला की स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर में, ध्यान रखिएगा। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे देखते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर चौदह में, जिसमें पूछा गया क्वेश्चन नंबर चौदह में कि आपूर्ति देने से पहले वाइंडिंग में कौन सा परीक्षण आवश्यक है। जब कोई भी आपके पास वाइंडिंग है, ठीक है, उसमें यदि हम कोई भी सप्लाई देते हैं उससे पहले चेक करते हैं तो उस चेक को हम क्या बोलते हैं, मतलब वो किस नाम से हम उसको जानते हैं, उसी यहाँ पर क्वेश्चन को पूछा गया है। तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों पोलोटी टेस्ट। क्या बोला जाता है उसको, पोलोटी टेस्ट बोला जाता है। तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में यहाँ पर पूछा जा रहा है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, इसमें साफ साफ लिखा गया कि किसी प्रकार के वाइंडिंग तार को सबमर्सिबल पंप मोटर्स को वाइंडिंग करने के लिए उपयोग किया जाता है। पीवीसी कवर प्रकार या टेरिलीन थ्रेड प्रकार या सुपर एनामल टाइप या डबल सूती कवर प्रकार। तो साथियों ये आपका सही हो जाता है option number A, PVC cover प्रकार। ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, मिला लीजिएगा सभी लोग। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर सोलह को। क्वेश्चन नंबर सोलह में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सी दोष स्थिति में थर्मल अतिभार रिले एसी प्रेरण मोटर की रक्षा करता है, शॉर्ट सर्किट या खुला परिपथ या अतिधारा या कम वोल्टेज। तो साथियों ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जो कि अतिधारा अर्थात ओवर करंट के नाम से जाना जाता है। तो हम सी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे क्वेश्चन के अनुसार। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह को, जिसमें क्वेश्चन नंबर सत्रह में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एकल चरण मोटर में अपकेंद्रीय स्विच का कार्य क्या होता है। जो अपकेंद्रीय स्विच होता है साथियों उसका यहाँ पर कार्य पूछा जा रहा है, उसका कार्य क्या होता है। तो देखिए आरंभिक वाइंडिंग को भी संयोजित करना इसका कार्य होता है। तो ये आपका बी ऑप्शन सही हो जाता है, मिला लीजिएगा। जितने भी छात्र आज की डेट में एग्जाम देने गए थे सभी लोग मिला लीजिएगा। और यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो रहा होगा तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। आगे देखते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह को। इसमें क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा जा रहा है कि कौन सी मोटर में आधी कुंडल वाइंडिंगर होगी। यहाँ पर दिया गया मिक्सर, ग्राइंडर, छत का पंखा या वॉशिंग मशीन। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है सी ऑप्शन, जिसको छत के पंखा के नाम से जाना जाता है। तो हम सी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे, मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को, जिसमें पूछा जा रहा है कि अल्टरनेटर को कैसे रोटेट किया जाता है। जैसे कि आपका ट्रांसफार्मर का केवीए में होता है, उसी तरह अल्टरनेटर का भी क्या होता है, केवीए में होता है, ध्यान रखिएगा। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जो कि यहाँ पर लिखा गया है हिंदी में केवीए।
इसका मतलब यही है, ध्यान रखिए किलो वोल्ट एम्पियर। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर रट लीजिएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जिसमें पूछा जा रहा है कि जो इन्वर्टर और कन्वर्टर दोनों के रूप में कार्य करता है। देखिए ये जो क्वेश्चन है फोर्थ सेमेस्टर में भी पूछा गया था, जो छात्र फोर्थ सेमेस्टर का पेपर दिए हैं बैक जिनका लगा था उनमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, और जो सेकेंड ईयर के एग्जाम हुआ है आज की डेट में उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसीलिए मैं जब यहाँ पर फोर्थ सेमेस्टर का PAPER SOLVE करा रहा था तो आपसे कहा था कि आप सभी लोग रट लीजिएगा, जो भी सेकेंड ईयर के छात्र जो लोग रटे होंगे उनका तो कल्याण हो गया होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका उसमें पूछा गया था और ये छात्र जो भी रट के गए होंगे उनको ये आसानी से आ रहा होगा। तो ये आपका तुल्यकालिक कन्वर्टर होता है। तो हम डी ऑप्शन करेक्ट मारेंगे, सभी लोग मिला लीजिएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी और डेली इस तरह के क्वेश्चन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा।